हेलो दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग। आज हम लोग एक्सरसाइज 16.3 कंप्लीट करेंगे, क्लास 8 कोडबोडा पब्लिकेशन। और इसमें पहला क्वेश्चन जो दे रखा है कि find the volume of a cuboid, यानी क्यूबॉइड पे भी दे रखा है। मैं इससे पहले भी कुछ वीडियो कंप्लीट किया है कोडोवा पब्लिकेशन का, जिसमें क्लास 8 के बारे में बात किया है। तो आप लोग वहाँ पर देख सकते हो कि क्यूबॉइड का, क्यूब का, सिलेंडर का volume, surface area, total surface area के बारे में डिस्कस किया है मैंने वहाँ पे, तो वहाँ पर आप देख सकते हो। अभी मैं इसको कंटिन्यू करूँगा, जो जो फार्मूला बेसिक से ज़रूरत पड़ेगा मैं आपको समझाते हुए चलूँगा। फिलहाल आप देखिएंगे यहाँ पर कि इसमें वॉल्यूम का जिक्र किया है। बेसिकली जो 16.3 आपका एक्सरसाइज है ये वॉल्यूम पे बेस्ड है। तो यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड क्या होता है, लेंथ ब्रीथ हाइट का मल्टीप्लाई होता है। तो हम लोग यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड लिखेंगे length multiply with breadth multiply with height, इतना सा सिंपल है। तो लेंथ कितना दे रखा है 8 सेंटीमीटर, ब्रीथ कितना दे रखा है 3 सेंटीमीटर एंड हाइट कितना दे रखा है 2 सेंटीमीटर। अब बस सबको आपको मल्टीप्लाई कर लेना है। तो 8 में 3 से करना है, 3 में 2 से करना है, तो 48 आ जाएगा। और सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर, 3 डायमेंशन को गुना किए तो पावर में बस 3 चल जाएगा। याद रखिएगा जब भी वॉल्यूम निकालते हैं तो पावर में कितना लिखिएगा 3, जिसको हम लोग बेसिकली पढ़ते हैं क्यूब, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब पढ़ लेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा दे रखा है, यहाँ पर फिर से वॉल्यूम का बात किया गया है, तो वॉल्यूम इक्वल टू होता है length multiply with breadth multiply with height. तो लेंथ हो जाएगा आपका 12, ब्रीथ हो जाएगा 8 एंड हाइट हो जाएगा 10। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे आप लोग तो 96 0 और सेंटीमीटर सेंटीमीटर पावर में 3 चल जाएगा क्योंकि आप वॉल्यूम निकाल रहे हो। हो गया इसका आंसर कंप्लीट। नेक्स्ट देखिएगा question, question number 2, find the volume of a cuboid whose area of the base is 32 centimetre and height is this, यानी कि इसके बेस का जो एरिया है, तो area of base, area of base, तो समझिए एरिया ऑफ बेस क्या होता है। अगर ये आपका क्यूबॉइड है, अगर आपका ये क्यूबॉइड है तो ये जो पार्ट होता है आपका ना, नीचे वाला पार्ट, इसी को बोलते हैं हम लोग बेस बोलते हैं। तो इसमें ये होता है आपका एल, ये होता है आपका बी। तो बेस का एरिया क्या होगा, एल मल्टीप्लाई विथ बी, तो एल बी दे रखा है, एल मल्टीप्लाई विथ बी मतलब एल बी, और इसका गिवन डाटा है आपको 32 सेंटीमीटर स्क्वायर। एंड हाइट जो होता है आपका, ये होता है हाइट, हाइट का मतलब एच, एच दे रखा है 4, तो एच दे रखा है आपको 4 सेंटीमीटर। अब बताओ कि अगर वॉल्यूम निकालते हो, volume of cuboid, volume of cuboid, तो ये क्या होता है आपका बेस का area multiply with height, area of base multiply with height. तो एरिया ऑफ बेस क्या होगा, एल बी गुने एच, तो एल बी एच तो आ गया फाइनली ना, तो यही आपका हो जाएगा 32 मल्टीप्लाई विथ 4, 32 मल्टीप्लाई विथ 4 गुना कीजिए कितना आएगा, ये आपका चार तीन बारह दो चार दूनी आठ, इतना सेंटीमीटर क्यूब आपका हो जाना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।